जैस्रियोम्नमासित्यप्या, नमो अरिहंताणं, नमो सेताणं, नमो आयरियाणं, नमो वज्जायाणं, नमो लोहे सब्वेशाखुनं मंगिलं भगवाने बीरो, मंगलं गोतं खणी, मंगिलं कुंदि कुंदारियो, जैनि धर्वोस्तु मंगिलं, सर्वि मंगलि मंगल्यं, सर्वि कल्याने कारकं, प्रदानं सर्वि धर्मानां, जैनं जयतो सासिनं। जैनम जयतो सासिनम आंकारं बिन्दु सैयुक्तम नित्यम ध्यायंति योगिना कामदम उचिदम चैवा आंकाराहे नमो नमा मंगल मैं मंगल करन बीत राग बेक्यान नमो ताहि जाते भए अरेहंता दिमाहा करि मंगल करियो महा गंत करन को काज जाते मिले समाज सब आवेनिच पदिराज आचारे कल्प पंडित टोटर मरजी दोरा रचिप यह महान कती मोच माग पैकासर जी पर हमारा स्वाध्या चल लहा है पेज नमर पंद्रे है लोग में हमारा स्वाध्या इस करन्थ पे चल लहा है जिसमें पहले अधिकार के अंदर हमने अब तक पंद्परमिष्टी का सरूः अर्यंत आदी से प्योजन की शिद्धी इस करन्थ की प्यामनिकता यह गर्ण प्यामनिकता कैसे है इसमें असत्य पत कैसे नहीं मिले उन्हें सबके बारें पंद्जी ने बताया उसके बाद यह गर्ण्थ वो क्यों लिखना चाहते थे वह उन्हें बताया फिर उन्हें बताया कि यह सास्त्र कौन से सास्त्र पंद्ज सुनने योग है जिसमें पंद्जा सुनना सुना पिचा पिचा करना सुनने लिया था कि कैसे गर्ण्थ जो पंद्ज सुनने योग है कौन से ग्रंद पढ़ने सुनने योग नहीं है उनके वारे में हमने जाना उसके बार पढ़ने जी बता रहे हैं कि जो ग्रंद पढ़ने सुनने योग हैं उनके बक्ता कैसे होने चाहिए तो उन बक्ता का सरूप पढ़ने जी बता रहे हैं जिसमें हमने कल भी बक्ता का जल्दी में तो सब्से पेले विश्टा हमने देखी थी कि वो उसकी जैन धरम में उसकी श्रधा ध्रण होनी चाहिए क्योंकि जिस ऐसा नहीं होगा तो वारों को श्रधानी नहीं कर पाएगा उसके बाद दूसरा हमने देखा था कि बिध्धा अप्याज उसको ने भली भांती किया हुआ हो जिससे शास्त्रों को पड़ने की, सुनने की, सुनने की उसकी बुद्धी फिगट हुई हो और तीसरा हमने देखा था कि वो सम्मेग्यां का धारी हो जिसके कारण नय आदी जो भेवा निक्चे आदी रूप कतन है उस कतन का अभीब्राय वो पैचान सके कि कौन सा कतन किस अभीब्राय से कहा जा रहा है क्योंकि तब ही वो उसी प्योजन के एकॉर्डिन बता सकता है सो इस लिए लौकिक आदने कि इच्छा नहीं होनी चाहिए उसके वाद धुनिप कर शोता उन्हता पंडी जी नहीं प्रिशन पूछें उनका मिश्ट वच्णों के द्वारा उसका समाधान करें और इस तरह से समाधान हो सके उस तरह से तरह से जितनी बार उसका समाधान करें इसा नहीं यह दो बार पुछिने के बार पुछ रहे हो ऐसा पुछ भी नहीं होना साहिए वक्तापना उसी को सोबा देता है तो हमने यहां तक लियाता सायर इतना ही हो पायाता जिन्मत की प्रवावना तब ही हो पाएगी जब वो उत्तरसी तरह से दे नहीं तो भी सोथा उससे टरहेंगे शंका नहीं करेंगे ऐसी बात आएगी उसके आगे देखते हैं, आगे पंडी जी और क्या लगते हैं, कि बक्ता पने में और क्या क्वालिटी होनी चाहिए, ये साथ क्वालिटी तो होनी ही चाहिए, इसके लावा और क्या क्वालिटी होनी चाहिए, तो देखो नीचे-नीचे का पैरा ग्राफ है, पुनच्चा बक् पाप रूप कारे हैं, जिससे लोग में भी निन्दा होती है, कि उस कारे को कोई भी करे तो निन्दा ही होती है, जो भी निन्दा योगे कारे हैं, वो सारे कारे लगा लेना है, चाहे वो सक्तिवसन रूप हो, चाहे वो चोरी आदी करके वैपार आदीशे हैं, या जूट बो कि वे परादी करना है जिदने भी कार हैं हिस्टे की जो ही कार है जो नीति रूप नहीं है जो योग है नहीं है ऐसा जो भी कार है उसकी प्रवर्थी वक्ता को नहीं होनी चाहिए क्योंकि यदि वो ऐसा लोगने दिकारा करेगा तो उसकी लोग में निल्दा होगी तो वो उसका बचन प्रिमान करेगा जैसे कि कोई जूट बोलके बैपार करता हो तो उसकी बात को कौन बिलिव करेगा उसके उपर कि यह है सही बोला है यह लोग में सबको पता हो कि यह वक्ति जोट बोलता है या यह वक्ति चोरी करता है यह वक्ति सबक्रस्ण रूप पाप में प्रवर्टी है इसकी तो कोई से विश्वास कैसे करेगा कि यह सही बोलता है और बक्तापना पर इसको कैसे सोवित होगा पर उसकी बात भी भलीव नहीं करेगा, तो बक्तापना उसको सोबित भी कैसे होगा, तो इसलिए बक्ता ऐसा होना चाहिए, कि उसके अनिती रूप लोक निंद कारे की प्रवर्टी ना हो, किसी भी तरह के कारे में वो सनलगने ना हो, क्यों? क्योंकि लोक निंद कारें से वे हास्य का इस्तान हो जाए, तब उसका बचन कौन प्रिमान करे, वे जिन धरंग को लजाए, क्योंकि यजि वो लोक निंद कारे करेगा, तो तो हास्य का इस्तान होगा, लोग उसपर हसेंगे एकि देखो जैसा बोलते हैं न लोग की देखो पंडित बना फिरता है और ऐसे कार्या करता है तो वो भी कहा हास्य का पात्य बने राया है ना कि मीटे पद थो बड़ा रखा हुआ है उससे राह भात्पह कर रहा है वो बहुत CPU पदबालेंश से करें ऐसे काम को कर रहा है तो उससे उसकी निंदाई तो इसलिए बक्ता जो है उसको ऐसे कार्व में प्रवर्थि उसकी नहीं होनी चाहिए। कि अरियंद बगवान के बचनों की प्रमानता से पहरे अरियंद बगवान की प्रमानता की है महां पर तो तभी उनके बचन प्रमानता की है तो ऐसा ही बचन की प्रमानता बगता से होती है पहरे बगता की प्रमानता होनी चाहिए ये बगता प्रमानिक है ये बगता हां ये ब वसकी बॉरती लेकिन साथ में वह जिन धरम को 现在 आइगा क्योंकि लोग क्या बोलेंग लोग ही कि देखो जैनी घोटा है कि वह कहते हैं ना कि जैनी होके भी पानीया सा पीता है, ऐसा करता है, जोभी किरियाएं है तो ऐसी किरिया लोग सोगनि खुझको तो करेंगी ही लेकि जिन दर्म को भी लजाएंगी इसी दिए बॉज्ज़ का जाता है कि यदि जैसे कोई आपती भोज करता हो तो पहली बात तो आपती भोज करना ही नहीं चाहिए यदि किसी के बस में नहीं है उस पर नहीं रहा जाता या मेरे शिटम नहीं बैठता तो उससे ये बोला जाता है कि हाँ तु घर में कर ले जो करना है तो लेकि बहार मत कर क्योंकि उससे जिन दर्म की भी निंदा होती है जिन दर्म भी उससे उसकी भी निंदा होती है कि देखो जैन ही होकर ऐसे कारे करता है मैं सहना तो इसी तरह से बक्ता फ्रहम ओषिय साहे दो लोगसर करेगा तो उसकी निंदा होगी, उसकी हसी उड़ेगी जैन धरमकी उड़ेगी तो इसलिए ऐसे को बक्ता पना बिल्टकोर भी सुवेद नहीं होता ऐसा तो बक्ता होना ही नहीं चाहिए पुनच्य बक्ता कैसा होना चाहिए और पंडी जी बता रहे हैं कि बक्ता कैसा होना चाहिए कि जिसका कुल हीन ना हो अंग हीन ना हो सर भंग ना हो मिश्ट बचन हो पैवुत हो जिससे लोक में मानने हो क्योंकि यदि ऐसा ना हो तो उसे बक्ता पने की मेंता सोवे नहीं ऐसा बक्ता हो देखो क्या कहा है पंडी जी इसका कुल हीन नहीं हो क्योंकि यदि कुल हीन होगा तो लोग उसके बसनों को प्रिमान नहीं करेंगे क्योंकि इसका कुल हीन है उसके कारे भी हीन होंगे क्योंकि यदि किसी का कुल वहाग हीन है वैसे तो बैक्ति की पैसान कुल के अकॉर्डिन नहीं करना चाहिए क्यों हो सकता है किसी का कुल हीन हो और उसके कारे उच्छ हों लिकिन यजि किसी का कुल हीन है तो उसको वक्तापना सोबित नहीं देता है क्योंकि उसके बच्छनों की प्रिमानता लोक में नहीं होती है करना सुर्भभंग ना हो मिश्ट बचन हों उसके दो बचन है, वो क्रोध रूप ना हो, मान रूप ना हो, माया रूप ना हो, एक मिश्ट बचन हो, कि शोता भी उससे पुछने में डरे नहीं, शोता भी कोई संका रखने में डरे नहीं, उसके बचन होने चाहिए, जब वो बोला है तप्री मिश्ट होने चाहिए, किसी नहीं होगा सिर्फी मैं कि कि लोग उसके बच्नों की पेवानता हो के दिसरेंग इते नहीं होगा तो फिर सोटा उसकी बाद को कैसे मानेंगे लोग में की दो कि आप्नेंआ ही हो से अला वे बगता पने की मैंता procurement नहीं आowych इसलिए ऐसा वकता तो होना जाहिए बकता में यह तो अवस्य ही होने चाहिए इस नेक्ष्ट पेज करना तो अच्छार्य गुनवद्द्र ने भी गुनवद्द अचारे ने भी आत्मानोशासन में कहा है कि जो बुद्धी मान हो जिसने समस्त शास्त्रों का रहसे प्राप्त किया हो लोक मरियादा जिसके प्रगड़ हुई हो आजा जिसके अस्त हो गई हो कांती मान हो उफ्षमी हो व्यशन करने से पहले ही जिसने उत्तर देखा हो भावलता से प्रशनों को शेने वाला हो प्रभू हो परकी तथा परके द्वारा अपनी निंदा रहित पने से परके मन को हरने वाला हो गुण निधान हो इस पश्ट मिष्ट जिसके बचन हो ऐसा सवा का नायक धरम कथा कहे देखो आत्मानु सासन में गुर्वादा चारे ने कितना सुन्दा कितने गुर्णों को बताया है कि जो बुद्धी मान हो means जिसने अने शास अभ्यास के द्वारा उसकी बुद्धी सास्त्रों को पढ़ने यहोगे प्यगट हुई हो इतना तो बुद्धी मान हो इतना तो वह बिवेकी हो उसने गृंतों का अभ्यास किया हो जिसने बहुत शास अभ्यास किया हो और शास्त्रों का रहसर प्राप्त किया हो कि किस सास्त्र में क्या विश्यवस्त्तू है किस सास्त्र में किसने क्या बताया है जैसे समय सार आदी है प्रफशन सार है प्रफशन सार है प्रफशन सार के विश्यवस्त्तू क्या है उसमें क्या रहसर बताया है समय सार में क्या बताया है नियम सार जी में क्या बताया है पनसास्तिकाय जी में क्या बताया है देतप्तासोथ जी में क्या बताया है तो उसने समस्त सास्तों का अधिन किया हो उनका रहसे उसको पिगट हो कि किस सास्त का क्या रहसे है कि सास्त्र में क्या सरू पताया है वो उसको पता हो लोक मरियादा जिसके पेगट हुई हो कि लोक में मरियादा जिसके पेगट हुई हो में इसे लोक में जो अनिती रूप कारे हैं वो वह नहीं करता हो लोक में उसकी मरियादा हो कि हाँ लोक में कोई उसकी निंदा करने बारा ना हो कि हाँ ये लोक निंद कारे नहीं करता है इसके अदो कारे हैं वो नीती पूरवक हैं अनीती पूरवक ये कारे नहीं करता है तो ऐसी लोक की एक मरियादा उसकी पेगाट हुई हो आशा जिसके अस्त हो गई ओ। कि साधान को श्यादने आदि कि जुए आशा नंद न हो क्योंकि आशा यदि होगी, तो सुवताओं के उच्ट हो गई ओ painful गई हो काउब समी हो, प्रशन करने से पहले ही इसने उत्तर देखा ओ प्रशन के पहले ही उप्तर उसने देखा है » कि किसी ने प्रशन किया तो उसका उत्तर वो दे सके बावलता से प्रशनों को सेने वाला हो कि बहुत सारी संकाय आये तो भी उनको सेने वाला हो ऐसा नहीं कि कोदी हो जाए कि इतनी संकाय आ रही है यह हो रहा है तो मदर कोद रूप ना हो जाए उनको सेने वाला हो कि संकाय तो इसी संकाओं को प्रशनों को बावलता से सेने वाला हो प्रभु उसका प्रभुत्त हो प्रभुत्त हो मीज उसकी लोक में उसके बचनों की कुछ प्रमानता भी हो परकी तथा परके द्वारा अपनी निंदा रहित पने से परके मन को हनने वाला हो कि ऐसा नहीं हो कि परके निंदा करने वाला हो परके निंदा करने वाला हो या परके द्वारा अपनी निंदा होती हो तो महा क्रोधी हो जाता हो या कुछ भी होता हो तो ऐसा नहीं हो पड़की निंदा भी नहीं करता हो, पड़की द्वारा अपनी निंदा यही होती भी हो तो उसके भी रहीद हो, पड़की द्वारा निंदा होती ही नहीं हो, क्योंकि उपड़की नहीं होने चाहिए, लोग निंदा का रहे होंगे तो उसकी चीव निंदा कर हो ऐसे निंदा रहत पने से परके मन को हनने वाला हो गुण निदान हो इस पष्ट मिष्ट इसके बचन हो उसके दो बचन है वो इस पष्ट रूप से होने चाहिए और मिष्ट होने चाहिए जब वो बोल रहा है तब बी तो संका आ रही है तो उसका समाधान भी मिष्ट बचनों से करें कुष्ट हो के ना करें कि कोई बारवा संका पूछ रहा है में निदे बटा दिया अश्यों नहीं आ रहा है ऐसा नहीं पंडी जिन नोगा पताया ना कि जितनी वारव को शंका का समाधान करे तो ऐसे उसके स्पष्ट मिश्ट्र बच्चन हो ऐसा जो सवा का नायक है वही धरम कता कहे वही बक्ता पनेगों सुवित होता है ऐसा गुणवद्य आचारे ने आपना नुशासर में कहा है जो को पुनक्च है जो पंडी जी ने इतने लक्षन होताने के आप ब कि यदि उसके ब्याकरन न्याय आदिक तथा बरे बरे जैन सास्त्रों का विशेश ग्यान हो तो विशेश रूप से उसको बक्ता पना सोवित होता है जिसको ब्याकरन आदिका न्याय आदिक गंतों का और जैन धरम जैन सास्त्र के तो बरे बरे जैन सास्त्र है उनका जिसक इसे तो बहुत गता पणा सोभित हो कि पुनच्य एसा भी हो पुनच्य ऐसा भी हो परन्तु अध्यात में रसे द्वारा यथार्थ अपने सरूप का अनुभग जिसको ना हुआ हो भैजिन धरम का मर्म नहीं जानता पतती ही से बक्ता होता है जिसको ऐसा भी हो कि बड़े बड़े जैन शास्त्रों का ग्यान हो लेकिन उसने अपने सरूप का अनुभग उसको ना हुआ हो अध्यात में रसमें उसने डुकती ना लगाई हो अब तर उसने जैन शास्त्रों का ग्यान किया हो लेकिन अपने सरूप का उसको अनुभग नही लिए उसलिए क messenger का समयकदस्ण से ही होता है कि मैं जनाता है जिसले जनान में जानी या, बही अपने फ़रुक अनुमर परशकता है कि देखो बास्तम में जिसने सरुक अनुर नहीं किया उसने बास्तम में अरियंत को भी नहीं जाना उसने बास्तम में जिन धरम को भी नहीं जाना जैसे प्रफशन साहाजी की 80 में गाथा में आता है कि जो द्रब्य गुन पर्याय से अरियंत को जानता है वही अपने को जानता है उसी का मोह सीविले को प्राप्त होता है तो बास्ततम में जो अपने को जान ले वो जिंदरम को भी जान लेगा अरियंद भगवान को भी जान लेगा बास्तम में हम अरियंद भगवान को भी अच्छे से नहीं जानते क्योंकि अरियंद भगवान को भी यदि हम चान लें अच्छे से तो हमें भी अपने स्वरुप का अनुवा हो जाए हमें भी बेदियान हो जाए तो बास्ताम मEMA in अर्यन्द्वगवांगोंग को बहने जाना जिन धर्म को है यिदि में प्राम के पर चेतंग हो जाना होदा और अपना हो यथार्भा उंद्वाशल है गहाती हुआ हुआ है तो इसलिए पंडी जी कह रहे हैं कि जो बरे बरे जैन सास्तां का विशेश ज्ञान भी हो लेकिन अपने शरूप का नुवह उसको ना हुआ हो वे जिन दर्म का मर्म नहीं जानता पत्तती हिसे बक्ता होता है पंडी जीन दर्म का मर्म नहीं जाना है वो पत्ती हिसे बक्ता है अध्यात्मे रस्में शच्चि जिनध का श्रूब उसके द्वारा कैसे प्यगट किया जाए क्योanकि जिसने सेमि जिनध डर्म उसको प्यगट भी किईश्पन में तू बास्तब में उसको प्यगट we не कर पाएगा इसलिए बास्तम में सच्चा बक्ता पना उसको सोबा भी नहीं देगा सच्चा बक्ता पना उसके नहीं होता देखो इसलिए पंडी जी दिख रहे हैं कि अध्यात रस्में सच्चे जिन गरम का सरूप उसके दारा कैसे पिगट किया जाए क्योंकि उसने जाना ही नहीं है इसलिए आत्म ज्यानी हो तो सच्चा बक्ता पना होता है यदि वो आत्म ज्यानी हो सम्मे दर्संग का धारी हो तो ही उसको सच्चा बक्ता पना सोभा देता है क्योंकि प्रवचन सार में ऐसा कहा है कि आगम ज्यान, तत्वा स्रद्धान, सैंयम भाव ये तीनों आत्म ज्यान से सुनने कारेकारी नहीं है देखो, क्या कह रहा है पंडी जी कि प्रफशन सार में आच्छारे कुंद कुंद ने ऐसा कहा है कि यदि आत्म ज्यान नहीं है तो आगम ज्यान, तत्वा, स्रद्धान और संयम भाव ये तीनों ही कारेकारी नहीं है यदि आत्म ज्यान है तो आगम ज्यान भी सारतक है तत्वा, स्रद्धान भी सारतक है और जो संयम भाव है वो भी सारतक है और बिना आत्म ग्यान के ना संग्यम बाव सार तक है ना आगम का ग्यान सार तक है क्योंकि यदि आत्म ग्यान ही नहीं किया तो फिर क्या किया तो फिर मीनिंग नहीं है उसका आत्म ग्यान ही ग्यान है से सवी अग्यान बिस्ष सांती का अमूल है भी तिराग बिग्यान तो बास्तम में तो आत्म ग्यान ही ग्यान है उसके अलावा जो भी ग्यान है वो अग्यान है इसलिए तो किसी को ग्यारेंग का ग्यान भी है और आत्म ज्यान नहीं है तो वो 11 एंका ज्यान भी कैसा है उसका मिठ्या ज्यान है मिठ्या ज्यान है और किसी को आत्म ज्यान हो गया तो किसी को नवकामत भी अच्छे से नहीं आता हो तो भी उसका ज्यान है वो ज्यान जितना भी है वो भी सम्यक नाम पाता है क्यों पाता है सम्यक नाम क्योंकि आत्म ज्ञान है तो ज्ञान है आत्म ज्ञान नहीं है तो चाहिए ग्यारेंका ज्ञान है तो भी वो ज्ञान है ऐसी आत्म ज्ञान की महिमा है ऐसी सम्य दर्संग की महिमा है तो बास्ताम में तो सम्मे दर्संग की जो महिमा है वो यही है बास्ताम में सम्मे दर्संग की जो कहते हैं कि इसे गती में जर्म नहीं होता यहां जर्म नहीं होता तो वो तो उसकी महिमा है बहार से लेकिन बास्ताम में तो आत्म ग्यान की महिमा यही है इसके विए सब अज्ञान है और उसके होने पर सारा ज्ञान है उसके होने पर जितना भी ज्ञान है उस सारा समय रूप है इसी लिए आत्म ज्ञान ही करना ही हमारा प्योजन होना चाहिए जो बीतराग बिज्ञान रूप होना हमारा प्योजन है वो आत्म ज्ञान से ही होगा आत्मज्ञान होगा तो ही हम भी तरह विज्ञान रूप हो पाएंगे इसलिए आत्मज्ञान का ही निरंतर प्रयास होना चाहिए कि किस तरह से आत्मज्ञान होगो देखुपुनस्य पंडी जी कह रहे हैं कि दुगा पावड में क्या कहा है पंडिये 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 कि हे पांडे तु कन को छोड़कर तुसी ही कोट रहा है तु अर्थ और सब्द में समतुष्ट है परमार्थ नहीं जानता इसलिए मूर्ख ही है ऐसा कहा है बास्ता में जो यह मुग कहा है वो हम सब के लिए कहा है कि हम सब भी कैसे हैं आर्थ और सब्द में संतुष्ट हो रही है जो परमार्त है जो उसका यथार्थ सरूप है वो हमारे ज्ञान में नहीं आ रहा है और हम इतना ज्ञान के संतोष्ट हो रहे हैं कि हमने इतना जान लिया, हमने इतना जान लिया तो यह आमें जो ज्यान का अभिसान हो रहा है वो यह मारी मुक्ता की पैचान है पंडी जी क्या कहने, कण ऑसे ही हुट रहा है कि तू अन को छोड़के जो घास फूस है उसी को गहन कर रहा है तो बास्तम में जो परमार्थ है तो यथाल वस्तु है उसको तू गहन ही नहीं कर रहा है इसलिए तू मूर्की ही है तो बास्तम में हम सब भी मूर्की हैं क्योंकि हम सब भी अर्थव सब में संतुष्ट हैं इस इसलिए हमें निरंतर परमार्थ को दो यथार सरूप है, उसको जानने का प्रयास रहना चाहिए, सब्द और अर्थ में हमें संतुष्ट नहीं होना है, इससे हमें ये सीखने को मिलता है, कि हमें सब्द में और अर्थ में संतुष्ट नहीं होना है, किसी भी तरह से हमें कुछ नहीं होना है उसको जानके बस्तु का स्रूप जानना है देखो फिर आगे पंडी जी क्या कह रहे हैं तथा चौदे विध्धाओं में भी पहले अध्यात्न विध्धा प्रदान कही है इसी लिए जो अध्यात्न में रसका रसिया बगता है चौदे विध्धाओं को उसी है इसका तो मुझे भी नहीं पता है चौदे विध्धाओं को उसी है जो चौदे विध्धाओं में अध्यात्न विध्धाओं कोई प्रदान कही है कि बाकी सारी विध्धाओं प्रदान नहीं है बाकी सारी विध्धाओं वास्ता में विध्ध तो अध्यात में रसका जैया बखता है उसे जिन ध्रम के रहीं का बखता जाना जाना जिसने उस अध्यात में रसका पान किया है जिसने बस्तु के सरूप को जाना है जिसने जिन्य धर्म के मरव को जाना है बास्तम में वही जिन्य धर्म के रैसेगा बक्ता है पुनच्य जो बुद्धी रिद्धी के धारक है तता अब्धी मन पर ये केवल ग्यान की धनी वक्ता है उन्हें महान वक्ता जानना जो बुद्धी के धारी है जो अने रिद्धियों के धारी है अब्दी यान, मन परिये यान, कियवल यान के धारी है ऐसे बक्ता ही वास्तम में महान बक्ता है वास्तम में तो बक्ताओं के ऐसी कुन है वास्तम में बक्तापना उन्हीं को सुवित होता है देखो फिर ही आप संक्या क्या हो सकती है ऐसे बक्ता ना मिलें तो क्या करें जो पंडित जी ने उन बताई है जो क्वालिप्ती बताई है अब तर बक्ता पने की कि ऐसे बक्ता नहीं मिलें तो क्या करें तो देखो पंडित जी उस बात को आगे खोल लए है तो इन विशेश गुनों के धारी बक्ता का संयोग मिले तो बहुत बना है ही कि ऐसे बिशेज गुनों के धारी जो हम बता के आए हैं ऐसे बक्ता का संयोग मिल जाए तो तो अपना पूरु अफसरी समझना अपना महान पुन्य का उद्य समझना कि हमें बहुत पुन्य के उद्य से ऐसा समयोग मिला है क्योंकि ऐसे गुणों के धारी वक्ता का मिलना पंचंकाल में लगवाद दुल्लव है हम कहें तो क्योंकि मन परिया ग्यान आदी मन परिया ग्यान के धनी मिलना के धनी मिलना मुस्किल है मन परिया ग्यान भी मिलना मुस्किल है और जो अध्यात मुरस्के रसियां है ऐसे वक्ता मिलना भी दुल्लव है है तो दुल्लव है यह कहेंगे हम यह नी कहेंगे कि असंभभ है दुल्लव है हाँ मिल सकते हैं क्योंकि पंचम का कि अत्ता भावलिंगी संद्वी हैं, तो लेकिन ऐसे विशेज गुणों के धारी बक्ता का मिनना दुल्लव है, यदि ऐसा संहिगों मिल जाए तो अपना मान अप्रू अफसरी समझना, और ऐसे बक्ता का संहिगों मिल जाए तो बास्तर में अपना कर्लिया तो ऐसे बक्ता का संहिगों मिले तो बला है ही, और ना मिले तो जो श्रद्धान आदी गुणों के धारी बक्ता हैं, उनके मुक्से ही सास्ते सुनना, जो श्रद्धान आदी गुणों के धारी हैं मीशे, जो सम्मिक दर्सन आदी के धारी हैं, उनके मुक्से ही सास्ते सुन दिए उपर उनको लेना और स्रद्दानादी गुनों के धारी में जो समय दर्दन है ऐसे जो स्रद्दानादी गुनों के धारी है उनके मुक्षे ही सास्ते सुनना इस पेकार के गुणों के धारक मुनी अत्वा स्रावग उनके मुक्षे तो सास्त सुनना योग है और पद्दती बुद्धी से अत्वा सास्त सुनने के लोव से सरद्धान आदी गुन रहे पापी पुरुसों के मुक्षे सास्त सुनना उचित नहीं है तो जो ऐसे गुणों के धारी मुनी है या श्रावग है उनके मुक्षे ही सास्त सुनना योग है बाकी जो श्रद्धान आदी गुणों के धारी नहीं है पापी पुरुस है ऐसे पुरुसों के मुक्षे सास्त सुनना उचित नहीं है कहा है कि जो जिन अग्या मानने में साबधान है जिसको जिन अग्या भंग करने का बहुत भै हो क्योंकि जिन अग्या भंग करने का जिसको भै होगा वो जिन अग्या के गृत्तु नहीं बोलेगा तो इसलिए जो जिनग्या मानने में साद्धान हो निर्गंत सूगुरु के ही निकट धरम सुनना योग है जो ऐसे निर्गंत सूगुरु है उनके ही निकट धरम सुनना योग है अथवा उन सूगुरु ही के उपदेश को कहने वाला उचित श्रद्धानी श्रावक उससे धर पतर्मसुना योगं है एसा जो बगता धर्म बुद्धृ से उपदेश दाता हो भही अपना तथा अन्य जीवें का भुरा करे जो ऐसा जानना इस मष्चा का सरूका तो ऐसा जव बख्ता को बेचा को सुवेत है इस से यह मैं यह जानना चाहिए कि एक जवर थारव चॉन न चाहिए कैसे ज़ित्वर सांस्त सुनना चाहिए इस ऑठाक का सरूक आप updatese आगे बताएंगे सब से महान बक्ता कौन है तीर्थंक केवली नीग बढ़ना है दाक मुक्ता के लस्lli के लाथ ने को पाया. मुक्ता कैसे होने चाहिए. सूता क्या क्या राचारा आदिया वह परिपार्टि में हैं लेकिन मुक्ता न 있क ऺड़ा कंता है । अभी हम आगे शोता कैसे होने चाहिए, शोता क्या क्या सरूप है, तो उसको देखेंगे, और उससे हम ये भी नेड़ने पहुंसेंगे कि हम कहां पर हैं, जो हम ये बक्ता का सरूप हमने सुना, शोता का सरूप हम अभी आगे देखेंगे, तो हम शोता के सरूप में भी कहां पर हैं काहँ पए करते हैं कर ना चाहिए हमारा किया है उसके अंद्ट हमें काहँ पर हो न चाहिए उसके कि कर सकते हैं तो और क्या करना योग है। वो साही चीज़े हमें चिलतन में लेनी चाहिए करन्त को पढ़के तो शुरता का सुरूप हम कर देखेंगे अब यहां तक किसी को कोई संका हो तो पुछ लें कोई संका नहीं है जिन्माने शुति करते हैं हे जिन्माने भारती तो ए जपूदिन रहें जो तेरी सर ना गहे सोपावै सुक्चैन जावानी के ज्यानिशे सुझैलो कालो सोबानी मस्तक नमो सदा देते हूंडो सोबानी मस्तक नमो सदा देते हूंडो पंस पमिष्टिके स्मान पूलवक नवानो कार्मंत